दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अनुपात और समानुपात के इस टाइप के क्वेश्चन का बहुत ही आसान तरीका जानने वाले हैं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को करने का सबसे आसान तरीका क्या है। सबसे पहले यहाँ पर क्या दिया है कि एक त्रिभुज का कोण क्रमशः पाँच अनुपात छः अनुपात सात के अनुपात में है, तो सबसे छोटे व सबसे बड़े कोण का योग क्या होगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को आप सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर पाँच छः सात है तो इसको आप इस तरह से लिखिए, पाँच यक्स और छः एक्स और सात यक्स हो गया इस तरह से। अब इसके बाद से क्या करें कि इसका हमें योग बताना है, ठीक है, इसका हमें सबसे बड़े कोण और सबसे छोटे कोण का योग बताना है। तो कोण कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। तो आप सिंपल क्या करिए, ये इन तीनों को आप जोड़ करके बराबर में एक सौ अस्सी अंश लिखिए, ठीक है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है और यहाँ पर ये अनुपात में ये चीज़ दे रखा है। तो क्या करेंगे, पाँच एक्स प्लस में छः एक्स प्लस में सात एक्स, ठीक है, बराबर में कितना होता है एक सौ अस्सी अंश हो गया इतना। अब क्या करेंगे, इसको हम जोड़ लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका तेरह और पाँच अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है, अट्ठारह यक्स, तो ये हमारा हो जाएगा अट्ठारह एक्स बराबर में कितना है एक सौ अस्सी। अब क्या करेंगे, अठारह को इधर ले जाएंगे तो x बराबर क्या हो जाएगा, ये अट्ठारह एक सौ अस्सी और ये इधर भाग करने लगेगा, इधर गुणा करें इधर जाएगा तो वो भाग करने लगेगा, तो ये इस तरह से, तो ये हमारा क्या आ जाएगा दस आ जाएगा, ठीक है। तो x बराबर में क्या आ गया दस आ गया। अब क्या करेंगे कि x के स्थान पर ये जो वैल्यू हमने लिखा है इसके स्थान पर हम मान रख देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर दस से जब पाँच में गुणा करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा पचास, ठीक है। छः में दस से जब गुणा करेंगे तो x के स्थान पर दस रखेंगे तो गुणा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा साठ। फिर इसमें करेंगे तो यहाँ पर सात एक्स रहेगा ना, पाँच हमने लिख रखा है सात एक्स। अब इसके स्थान पर हम रखेंगे तो सत्तर हो जाएगा, तो ये सत्तर। अब इसके बाद से क्या करें, सबसे छोटे व सबसे बड़े कोण का योग क्या होगा, तो सबसे छोटा कौन सा है पचास है, सबसे बड़ा कौन है ये वाला है, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा सात पाँच बारह, मतलब कि एक सौ बीस, इसका आ जाएगा राइट आंसर। बस ऐसे ही इसको करना है। चलिए और एक क्वेश्चन देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा एक क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि एक चतुर्भुज, ठीक है, इससे पहले त्रिभुज की बात हो रही थी, अब इसमें चतुर्भुज की बात हो रही है। कह रहा है कि कोणों के बीच क्रमशः तीन अनुपाते पाँच अनुपाते नौ अनुपाते एक का अनुपात है, ठीक है। तो सबसे छोटे कोण व सब व दूसरे सबसे बड़े कोण का योग का दो तिहाई कितना होगा, ठीक है। तो देखिए इसमें भी हम क्या करेंगे, बहुत ही आसान तरीका है। इसको भी हम जैसे हम लोग उसमें माने थे, इसमें हम कैसे माने थे, पाँच एक्स छः एक्स सात एक्स, उसी प्रकार से इसमें भी मान लेना है। क्या करना है, तीन एक्स, ठीक है, उसके बाद से फिर यहाँ पर पाँच एक्स, फिर उसके बाद से नाइन एक्स, फिर उसके बाद से एक्स वन है तो केवल एक्स कर लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे इसके तीन, अब क्या करेंगे कि इन तीनों, इन चारों को योग करेंगे, ठीक है। चारों का योग क्या हो जाएगा, अब एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि चतुर्भुज के चारों कोणों का जो योग होता है वो कितना होता है, तो वो होता है 360, ठीक है। तो इसको लिख देंगे, कैसे लिख देंगे, तीन एक्स प्लस में पाँच एक्स प्लस में नाइन एक्स प्लस में एक्स बराबर में 360 हो गया इतना। अब इन सभी को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, नौ एक्स और एक दस और आठ अट्ठारह, ठीक है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आठ अट्ठारह, तो ये हो जाएगा अट्ठारह एक्स बराबर में तीन सौ साठ। तो एक्स बराबर में क्या हो जाएगा, तीन सौ साठ बटे में अट्ठारह, तो अट्ठारह दूना छत्तीस, एक्स बराबर में बीस आ गया, ठीक है। अब इस बीस से हम क्या करेंगे, यहाँ से निकाल लेंगे, तो यहाँ पर रखेंगे बीस, तो बीस तीन साठ, तो पहला आ जाएगा हमारा साठ, और दूसरा बीस पच्चीस सौ, दूसरा आ जाएगा सौ, फिर तीसरा नौ दूना अट्ठारह, एक सौ अस्सी अंश, फिर चौथा में एक्स, तो यहाँ पर बीस हो जाएगा। तो ये हमने निकाल लिया। अब इसके बाद से देखेंगे कि सबसे छोटे व दूसरे सबसे बड़े कौन, तो सबसे बड़ा ये है और दूसरे नंबर पर बड़ा कौन है, सौ, तो सबसे छोटा बीस है और फिर ये सौ, क्या हो जाएगा एक सौ बीस। इसको हमने जोड़ दिया, ठीक है, योग करने के लिए कह रहा था, जोड़ दिया। अब क्या है इसमें, योग का दो तिहाई, तो दो तिहाई कैसे लिखते हैं, दो और ये तिहाई, दो तिहाई हो गया, ठीक है। अब इसको हम काट देंगे तो ये हो जाएगा क्या, तीन चौका बारह, तो ये चालीस दूना अस्सी, तो ये हो जाएगा अस्सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा एक क्वेश्चन है, उसमें क्या है कि x अनुपात y, ठीक है, बराबर में तीन अनुपात पाँच है, तो दस एक्स प्लस में तीन वाई अनुपात में पाँच एक्स प्लस में दो वाई बराबर क्या होगा, ये चीज़ हमें बताना है, ठीक है। अब एक चीज़ तो आपको पता ही होगा कि अनुपात में अगर हो तो उसको हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे कि अगर दो अनुपात तीन लिखा है, ठीक है, तो इसको हम दो बटे में तीन इस तरह से भी लिख सकते हैं, ये इसका नियम होता है। तो वही काम यहाँ पर हम कर देंगे, इसको हम क्या कर देंगे, x और अपान में y कर देंगे, बराबर में इसको भी तीन बटे में पाँच कर देंगे। अब जो x का मान होगा वो तीन हो जाएगा, y का मान होगा वो पाँच हो जाएगा, तो इसी मान को हम इसमें रख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे, यहाँ पर दस है तो x के जगह पे x के सामने तीन है तो गुणे में तीन रख देंगे, प्लस में थ्री वाई, वाई बराबर क्या है रखेंगे तो y बराबर पाँच है यहाँ पर, ठीक है, तो हम लिख देंगे तीन गुणे में पाँच। अब अनुपात लगा देंगे। अब यहाँ पर क्या है पाँच है तो यहाँ पर पाँच लिख देंगे, x के स्थान पर x बराबर तीन है तो यहाँ पर रख देंगे तीन प्लस में टू। अब ये y, y के स्थान पर क्या है पाँच है तो गुणे में रख देंगे पाँच, ठीक है। अब इसी को हल कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा दस तीन तीस हो जाएगा, प्लस में ये पंद्रह हो जाएगा, अनुपात लगाएंगे उसके बाद से पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा और प्लस में ये हो जाएगा दस, ठीक है। अब इसको जोड़ लेंगे तो ये क्या हो जाएगा पैंतालीस हो जाएगा और अनुपात में ये क्या हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसी को चाहें तो हम काट भी सकते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा पाँच नौ पैंतालीस और पाँच पच्चे पच्चीस, तो नौ अनुपात पाँच, यही इसका आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन है, यहाँ पर क्या है कि दो, ठीक है, और उसके घात में एक दशमलव पाँच अनुपात में फिर दो जीरो दशमलव पाँच का अनुपात निम्न में से किसके बराबर है, ठीक है। यहाँ पर बहुविकल्प दिए गए हैं, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए सबसे आसान तरीका, इसको आप इस तरह से दो की घात में पहले तो एक बट्टा एक दशमलव पाँच लिखिए और उसके बाद से अनुपात लगाइए दो की घात में जीरो दशमलव पाँच, इस तरह से हो गया। अब क्या करेंगे कि दशमलव को हम भिन्न में चेंज कर लेंगे, तो कैसे होगा ये, तो ये हमारा हो जाएगा कि दो, अब इसको भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे एक और पाँच लिखेंगे, इस दशमलव जगह पे नीचे इसके एक लिखेंगे और दशमलव के बाद कितने संख्या है तो एक संख्या है तो वहाँ पर जीरो लगा देंगे, ये हमारा भिन्न में हो गया। अब इसके बाद से फिर दो लिखिए, अब इसके बाद से यहाँ पर क्या करेंगे पाँच लिख देंगे। अब क्या करेंगे दशमलव के स्थान पर एक लगाएंगे और पीछे एक संख्या है तो वहाँ पर जीरो लगा देंगे, ये हो गया, ठीक है। अब इसको हम काट लेंगे तो ये क्या हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह और पाँच दूना दस, पाँच एक नम पाँच, पाँच दूना दस, तो ये हो गया दो की घात में तीन अनुपात दो। अब फिर इसके बाद से फिर दो की घात में एक बट्टा दो। अब इतना करने के बाद अब क्या कर सकते हैं, अब एक चीज़ आपको पता होगा कि ये चीज़ को हम भिन्न में भी लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब कि हम इस दो को हम इस तरह से लिख सकते हैं, दो की घात में तीन बटा दो। अब इसको हम इसके अपान में लिख सकते हैं, दो की घात में एक बटा दो, ठीक है। अब इस तरह से लिखने के बाद से आपको एक नियम पता होना चाहिए कि x की घात में जब n हो और अपान में x की घात में जब m हो, ठीक है, तब हम बराबर में लिख सकते हैं x की घात में m या फिर n minus m minus n या m माइनस एन कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर ऊपर n है तो यहाँ पर n होगा, ये इस तरह से हो जाएगा, ये n माइनस में m हो जाएगा, ठीक है। वही m अगर यहाँ होता तो ये हम पहले लिखते, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाता है, तो यहाँ भी कर देंगे वही काम।
तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दो की घात में तीन बटा दो माइनस में एक बटा दो। अब इसको आपस में घटा देंगे तो हर तो बराबर है, तो ऊपर वाला ही केवल हमें घटाना है। तो दो की घात में ये हो जाएगा, तीन में से एक घटाएंगे तो दो, और बटे में क्या है दो, तो ये और ये कट जाएगा, बराबर में क्या बचा दो, हो गया। अब इसके बाद से नीचे अगर कुछ भी नहीं है तो मान लेते हैं एक है, ठीक है, ये चीज़ तो आपको पता ही होगा। अब इसी को हम अनुपात में उठा कर रख देते हैं, तो ये दो अनुपात एक, मतलब कि ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। तो इसी तरह से इस तरह के क्वेश्चन को हम हल करते हैं। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में यहाँ पर क्या कह रहा है कि यदि टू ए बराबर है थ्री बी के और बराबर है फोर सी के, ठीक है, तो ए बी सी बराबर है, इसमें से हमें मान बताना है कौन सा मान इसका आंसर होगा, ठीक है। तो देखिए इसका सबसे आसान तरीका क्या है कि जब ये इसका मान बताना हो, ठीक है, तो इसी को हम ढक लेते हैं, मतलब कि ए का हमें मान बताना है तो ए को हम क्या करेंगे, ढक लेंगे और इसका इसका गुणा कर देंगे। तो तीन का गुणा चार के साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका गुणा जब इसके साथ करेंगे तो चार तीन बारह हो जाएगा, तो ए का मान बारह हो गया, ठीक है। अब हमें इसका मान बताना है, ठीक, तो इसको हम इसके साथ गुणा कर देंगे। जब बी का मान बताना होगा तो चार दूना आठ, तो ये हम आठ कर देंगे। अब इसके बाद से बी का मान हो गया, अब सी का जब मान बताना होगा तो सी को हम ढक लेंगे और इसका इसका कर देंगे आपस में गुणा, तो इसको हम इसके साथ में गुणा कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, तीन दूना छः, तो अनुपात में ये छः हो जाएगा। अब क्या करेंगे, इसको हम काट लेंगे अगर कटने वाला होगा तो ये दो से कट सकता है, तो ये क्या हो जाएगा, दो से जब इसको काटेंगे मतलब भाग करेंगे दो से, तो ये छः हो जाएगा, ये चार हो जाएगा और ये तीन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये वाला आंसर आ गया, तो इस तरह से ये हमारा बी नंबर आंसर आ गया। और देखिए एक चीज़ इसमें और कर सकते हैं, वो क्या है कि इसमें आप देखेंगे कि दो से अगर इसमें आप गुणा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो से जब इसमें गुणा करेंगे तो ये चार हो जाएगा, फिर चार से जब इसमें गुणा करेंगे तो चार तीन बारह, ये अनुपात में बारह हो जाएगा, फिर तीन से इसमें गुणा करेंगे तो ये अनुपात में क्या हो जाएगा, ये भी बारह हो जाएगा। मतलब इसका ये हुआ कि ये दो तो मिल जा रहा है, ये वाला भी बारह आना चाहिए, तो मतलब ये वाला गलत है। अब इसमें देखेंगे तो ये छः दूना बारह, तो ये हो गया बारह, फिर चार तीन बारह, तो अनुपात में ये हो गया बारह, फिर तीन चौका बारह, तो अनुपात में हो गया बारह। तो मतलब कि इससे हमारा स्पष्ट हो गया कि ये वाला सही है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए।